दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सत्यम पांडे, स्वागत है आप सभी का SP HELP TECHNICAL पर। तो दोस्तों अगर आप भी अपना YouTube channel बना के उससे पैसे कमाना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, क्योंकि अगर आप YouTube से पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको इस स्टेप से गुजरना ही पड़ेगा, तभी आपका पैसा आपके अकाउंट में आएगा। ठीक है ना दोस्तों। तो आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel में, या यूं कहें कि YouTube channel का, YouTube channel में आपने जो adsense account link किया होता है उस adsense account में आप अपने bank account को कैसे जोड़ेंगे। ठीक है, तो आसान भाषा में बस यही कह सकते हैं कि आप अपने YouTube channel में उससे पैसा लेने के लिए अपने bank account को कैसे जोड़ेंगे। तो आज की वीडियो में हम यही मैं जो है आपको एकदम लाइव करके दिखाऊंगा। ठीक है ना दोस्तों। तो अगर जो दोस्त हमारे नहीं जानते हैं, नए हैं, तो मैं थोड़ा सा बता देता हूं कि जब भी आप अपना YouTube channel कोई नया बनाते हैं और आपका channel monetize हो जाता है, 10 डॉलर कंप्लीट होने के बाद आपको अपना आईडी वेरिफिकेशन करना पड़ता है। आईडी वेरिफिकेशन का भी मैंने वीडियो बना दिया है, जिसको अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप आईडी वेरिफिकेशन वाला भी वीडियो देख सकते हैं। तो जब आपका adsense में आईडी वेरिफिकेशन 10 डॉलर कंप्लीट होने के बाद हो जाता है, उसके बाद एड्रेस वेरिफिकेशन भी पिन आता है, पिन द्वारा हो जाता है, तो पिन वाला भी वीडियो आपको इसमें मिल जाएगा। ठीक है ना। तो जब इतना सब आप कुछ कर लेते हैं तो उसके बाद आपको आपके adsense account में ही bank account जोड़ने का ऑप्शन मिल जाता है। ठीक है ना दोस्तों। तो वही मैं आज आपको लाइव चल के दिखाता हूं कि bank account आपको कैसे जोड़ना है, कहां पे आपको ऑप्शन मिलेगा, सब कुछ। ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए हम चलते हैं अपनी मोबाइल के स्क्रीन पे, और चाहे आप मोबाइल से करें चाहे लैपटॉप से करें, कोई दिक्कत नहीं है, सेम प्रोसेस है, आप एकदम इसी प्रकार से कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हम अपनी स्क्रीन पर।
तो दोस्तों आप लोगों को अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है और क्रोम ब्राउज़र पे जाके गूगल adsense की साइट पे जाके आपने गूगल adsense जिस जीमेल आईडी से बनाया हो उसी जीमेल आईडी से आप अपना अकाउंट लॉगिन कर लीजिए। तो नीचे अभी आपको देख मैं दिखाता हूँ, ऐड पेमेंट मेथड का ऑप्शन जो है दिख जाएगा। और दोस्तों एक छोटी सी बात और जिससे आप कंफ्यूज ना हो, अगर ये पेमेंट ऐड पेमेंट मेथड का ऑप्शन जो यहाँ पे दिख रहा है, आपको अपना adsense लॉगिन करने पे सीधा ये पेज नहीं दिखता है, तो सीधा आपके पेज के सबसे ऊपर ही अगर आपको एक्शन बटन दिखता है तो आप वहां से भी यहां पे आ सकते हैं, और एक्शन बटन भी नहीं दिखता और ये भी नहीं दिखता तो देखिए आपको बगल साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉटेड जो आइकन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस पर आपको एक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। उसी वाले पेमेंट वाले ऑप्शन पे जब क्लिक करें
उसके बाद ये नीचे आपको पेमेंट इन्फो का ऑप्शन दिखेगा, इसी पे आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आप इस ऐड पेमेंट मेथड वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। तो ये मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि adsense हो चाहे यूट्यूब हो तो अपने पेज का इंटरफेस ये लगभग बदलता रहता है, तो कभी आगे पीछे चीज़ हो जाए, इसलिए मैं बता दिया कि अगर आपको यहाँ पे इस प्रकार से नहीं दिखता है ये ऐड पेमेंट मेथड तो आप ऊपर थ्री डॉटेड पे क्लिक करेंगे और पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा, पेमेंट पे क्लिक करेंगे तब भी आपको ये ऐड पेमेंट मेथड का ऑप्शन मिल जाए।
तो आपको कुछ नहीं करना है, इसी ऐड पेमेंट
ये ऐड पेमेंट मेथड वाले इसी वाले में क्या कर देना है आपको क्लिक। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ आपको क्या भरना है क्या नहीं भरना है। देखिए इस प्रकार से कुछ एक फॉर्म जैसा खुल जाएगा। तो देखिए आपको सबसे पहले इसमें कुछ नहीं डालना है, ध्यान से देख लीजिए। बेनिफिशरी ये पहला ऑप्शन इसमें ऑप्शनल है, इसमें आपको कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी है। देखिए ठीक है, तो आपको इसमें कुछ नहीं डालना है। अब देखिए इसमें आपको क्या डालना है, नेम ऑन bank account, मतलब जिस भी bank account को आप लिंक कर रहे हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि जो जिसके नाम से adsense account बना है उसी का आप bank account link करिए, bank account आप किसी का भी लिंक कर सकते हैं। तो इसमें जो पासबुक में जो bank account आप लिंक कर रहे हैं तो पासबुक में जो अकाउंट होल्डर है जिसके नाम से bank account खुला है उसी का नाम आपको यहाँ पे डालना है। दूसरे में बैंक का नेम इसमें डालना है, मतलब कौन सा आपका बैंक है, स्टेट बैंक, बीओबी जो भी है। मेरा बीओबी है तो मैं भी बीओबी डालूंगा। नीचे देखिए आपको ये आईएफएससी कोड दिखा रहा है और उसके नीचे देखिए स्विफ्ट बीआईसी यानी स्विफ्ट कोड डालना है। तो स्विफ्ट कोड क्या होता है इसको आप अपने बैंक ब्रांच में जाके पता कर सकते हैं, वो खुद बताएंगे, नहीं तो आप नेट में भी अपने बैंक का अपना बैंक डाल के सर्च कर सकते हैं। हर ब्रांच का स्विफ्ट कोड नहीं होता है, फिर भी अगर आपको कोई संदेह या डाउट होगा तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं बता दूंगा। तो स्विफ्ट कोड के लिए सबसे बढ़िया है कि आप अपने बैंक में चले जाइए, ठीक है। ये आपको पासबुक में नहीं मिलेगा, पासबुक में केवल आपको आईएफएससी कोड मिलेगा। और उसके बाद स्विफ्ट कोड के बाद ये देखिए आपको यहाँ पे डालना है, ये देखिए आपको फिर से डालना है यहाँ पे अकाउंट अपना नंबर, जो मतलब आपका अकाउंट पूरा नंबर होता है, bank account खाता, फिर उसी नंबर को यहाँ पर रीटाइप कर देना है। बस आपका काम हो गया। अब इस वाले और इस वाले ऑप्शन से कोई आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है, ठीक है। और ये लास्ट में ये देखिए जो नीला चेक लगा है इसको आपको अगर लगा है ऑटोमेटिक लगा रहता है, नहीं लगा है तो आपको इसको जैसे लगा है इसको लगा देना है, ठीक है। फिर अंतिम में आपको क्या कर देना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं सब कुछ अपना भर लेता हूँ। सब कुछ करने के बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना लेना है। तो चलिए मैं सब कुछ पहले अपना भर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैंने अपना जो है सारा सब कुछ भर लिया है। अपना bank account में जो नाम है उसको नाम भर लिया है, बैंक का नाम भर दिया है और आईएफएससी कोड भी भर दिया है, स्विफ्ट कोड यानी बीआईसी कोड भी भर दिया है, अकाउंट नंबर भी अपना दो बार, एक बार वो किया उसके बाद रीटाइप, दोनों बार अपना अकाउंट नंबर डाल दिया है। अब आप देख लीजिए नीचे जो है आपको क्या करना है, ये चेक तो लगा रहेगा, ये प्राइमरी मेथड के लिए है कि आपका पैसा इसी अकाउंट में आएगा, चेक लगा है अच्छी बात है, नहीं लगा है ये नीला वाला मार्क तो इसको आप लगा दीजिए। और उसके बाद कुछ नहीं करना है, बस आपको नीचे इसी सेव वाले ऑप्शन पे कर देना है क्लिक। तो चलिए हम कर देते हैं अपने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक। तो जैसे ही हमने देखिए क्लिक किया, आपका bank account link हो, हो चुका है और सौ डॉलर के ऊपर जो भी पैसा होगा आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर जो है bank account यहाँ पे लिंक हो।
तो दोस्तों I hope कि वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो से कुछ भी आपकी हेल्प हुई हो, वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करके आप अपना सपोर्ट जरूर दीजिए।
अब भी मान लीजिए आपके मन में कोई भी संदेह हो, कोई भी सवाल हो, कुछ भी पूछना चाहते हैं, कोई सा भी सलाह सुझाव हो, बिल्कुल आप उसको कमेंट करके पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों की इच्छा है चैनल के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो जैसी आप लोग की इच्छा चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा के सबसे ऊपर वाली यानी आल वाली घंटी दबा लीजिए, जैसी आप लोग की इच्छा। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।